एक है निसंगता। ये साधक के जीवन में बहुत बड़ा सद्गुण है। निसंगता मतलब जैसे कमल, कीचड़ में पैदा होने वाला कमल पानी से भी ऊपर रहता है, ऐसे ही राग, द्वेष, ईर्ष्या, अभिमान, काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, मात्सर्य आदि संसार में दोष ही दोष भरे पड़े हैं। ये संसारिक कीचड़ में जीव रहने के बावजूद भी जैसे कमल पानी से ऊपर रहता है, ऐसे ही साधक को सांसारिक दलदल से ऊपर रखने की जो विद्या सिखाते हैं वो सतगुरु हैं। सतगुरु मेरा सूरमा करे शब्द की चोट, मारे गोला प्रेम का हरे भरम की कोट। ये हम भरम में जी रहे हैं। मन की इच्छा पूरी हुई हम सुखी हो गए, और मन की इच्छा पूरी नहीं हुई तो हाय रे हाय हम दुखी हो गए। तो मन की गुलामी तो न जाने कितने जन्म जन्मांतरों से जीव करता आ रहा है। जैसे लालिए मोतिए कालिए को रोटी दिखाई तो पूंछ हिलाने लग गया, और डंडा दिखाया तो दो पैरों के बीच पूंछ दबा के भाग खड़ा हुआ। ऐसा ही अनुकूलता का रोटी मिली तो हम गिड़गिड़ाने लगते, हम अधीन हो जाते अनुकूलता के, सुख के, मान के। लेकिन थोड़ा अपमान हुआ, थोड़ा किसी ने दो शब्द बुरा कहा तो हम दुखी हो जाते, परेशान हो जाते। लेकिन गुरु वचनों ने हमको ये दर्शन दिया कि आदर तथा अनादर, आदर तथा
अनादर,
बुरे वचन त्यों भले,
बुरे वचन त्यों भले,
स्तुति निंदा जगत की,
स्तुति निंदा जगत की,
धर जूते के तले।
धर जूते के तले।
आदर तथा अनादर, सुखद परिस्थिति आई चली गई, दुखद परिस्थिति आई चली गई, मान आया चला गया, अपमान आया चला गया, ये सब आने जाने वाले। जैसे अभी बरसात है, थोड़ी देर के बाद देखो तो खुला, ये मानसून भी जाएगी, ये हाय रे हाय तौबा तौबा बहुत गर्मी है, पसीने से तरबतर हो गए, ये भी जाएगी, ये ग्रीष्म ऋतु भी जाएगी, वर्षा ऋतु भी जाएगी, शीत ऋतु आएगी वो भी जाएगी।
दिन आया गया, रात आई गई, सुबह आई गई, दोपहर आई गई, शाम आई गई, ये सब आया और गया। साईं जी आएंगे, सत्रह तारीख को आएंगे, अब आ गए, अब शाम होते होते आके चले भी गए। ये सपने की नाई सब जो है बीत रहा है। इस प्रकार का जिसने दर्शन दिया, ऐसा विजन जिसने दिया, ऐसे Sadguru को प्रणाम है। सच्चिदानंद रूपाय सच्चिदानंद
रूपाय
शिष्य संतापहारिणे शिष्य
संतापहारिणे।
तापत्रय विनाशाय
तापत्रय विनाशाय
श्री कृष्णाय वयं नुमः।
श्रीकृष्णाय वयं नुमः।
एक एव परो बंधु
एक एव परो बन्धु
विषमे समुपस्थिते
विषमे समुपस्थिते।
गुरुः सकल धर्मात्मा
गुरुः सकलधर्मात्मा
तस्मै श्री गुरवे नमः।
तस्मै श्री गुरवे नमः।
गुकारश्चान्धकारो हि
गुकारश्चान्धकारो हि
ऋकारस्तेज उच्यते।
ऋकारस्तेज उच्यते।
अज्ञानग्रासकं ब्रह्म
अज्ञानग्रासकं ब्रह्म
गुरुरेव न संशयः।
गुरुरेव न संशयः।
भगवान शंकर कहते हैं, हे देवी, हे पार्वती, गु शब्द का अर्थ है अज्ञान, अंधकार। रू शब्द का अर्थ है प्रकाश, ज्ञान। अज्ञान को नष्ट करने वाला जो ब्रह्मरूप प्रकाश है वो Guru है, इसमें संशय नहीं। संसार रूपी वृक्ष पर चढ़े हुए लोग अपने कर्मों से बंधे हैं और नरक रूपी सागर में गिरते जा रहे हैं। उन सब का कल्याण करने का जो सामर्थ्य रखते हैं उस Guru को नमस्कार है। अपनी तपस्या से आप दोषों का निवारण कर सकते हो, कोई शंका नहीं। काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, मात्सर्य, झूठ, कपट, धोखा, बेईमानी, ये सब कई प्रकार के दोष सबके मन में कुछ ना कुछ तो भरे ही पड़े।
उसको अपने जप से, तप से, साधना से आप मिटाओगे तो सूक्ष्म अहम आ जाएगा कि मैं तपस्वी हूं, मैं नमक नहीं खाता, मैं जूता नहीं पहनता, मैं किससे बात नहीं करता, मैं तो फलाहार करता हूं तो फलाहारी हूं, मैं तो मैं तो केवल दूध पे रहता हूं तो दूधाहारी हूं, मैं तो एकांत में रहता हूं तो एकांतवासी हूं। कहीं न कहीं सूक्ष्म अहंकार जीव को जकड़ लेता है और उस अहंकार का नाश बिना Guru कृपा के तो हो भी नहीं सकता। अहंकारम बलम दर्पम, गीता ने भी कहा कि अहंकार, अपने बल का अभिमान, पद का अभिमान, धन का अभिमान, ऐश्वर्य का अभिमान, कहीं ना कहीं किसी न किसी रूप में अहंकार लग जाता है। लेकिन केवल एक सतगुरु है जिसकी कृपा से वो अहंकार मिटता है। गोला जे गोलन जा तिन जो थीए गुलाम, त नांगा तुंहिंजो नाम लिखजे लाहूतिन में। ऐसे सतगुरु मिले या उनके प्यारे शिष्य मिले, सत शिष्य मिले, उनके शिष्यों का भी तू शिष्य बन जाएगा तो भी तेरा नाम उस भगवान के दरबार में लिखा जाएगा कि तू किसके साथ जुड़ा हुआ है। जिन लोगों ने दीक्षा लिया हाथ ऊपर करो, सभी दीक्षित हैं, बहुत अच्छा। आप लोग उस आदि अनादि परंपरा के साथ जुड़ गए हो जिस परंपरा को सदाशिव ने प्रारंभ किया। सदाशिव समारंभात शंकराचार्य वर्धनाथ अस्मद आचार्य पर्यंताम वंदे Guru परंपराम। उस Guru परंपरा को हमारा नमस्कार, और उस Guru परंपरा में जुड़ने का आपको सौभाग्य प्राप्त हुआ है। जिसके Guru कैसे, जिसको शुरू किसने किया? सदाशिव ने। दत्तात्रेय भगवान जिस परंपरा में है, जिस परंपरा में वेदव्यास है, जिस परंपरा में संत कबीर है, जिस परंपरा में तुलसीदास है, जिस परंपरा में शंकराचार्य के चार शिष्य हैं, जिस परंपरा में सनातन धर्म के हुए आज तक महान तपस्वी ऋषि और संत हो गए, वो एक शिष्य से दूसरे शिष्य, एक Sadguru से दूसरे शिष्य को, शिष्य फिर सत शिष्य बना, सत शिष्य फिर Sadguru बना, उसके द्वारा फिर वो परंपरा चलती रही, चलती रही, चलती रही।
ये कोई एक यूनिवर्सिटी नहीं है जिस यूनिवर्सिटी में जाके कोई Sadguru का सर्टिफिकेट मिलता हो। एम बी ए करना हो तो उसके लिए इंस्टीट्यूट है, कोई डिग्री लेनी हो तो उसके लिए कॉलेज है, विद्यालय है, स्कूल है। लेकिन Sadguru की डिग्री न कॉलेज में दी जाती है, न किसी विद्यालय में, न किसी यूनिवर्सिटी में। ये तो सेवा से, भक्ति से, श्रद्धा से, प्रेम से और निस्वार्थ निष्काम सेवा से ये डिग्री उपलब्ध होती है।